यूपी में अगले साल यानी कि 2022 में होने वाली विधानसभा चुनाव से पहले राजनीतिक दलों ने तैयारियां तेज कर दी हैं। समाजवादी पार्टी के मुखिया और uttar pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने जनसत्ता दल लोकतांत्रिक के राष्ट्रीय अध्यक्ष रघुराज प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया को लेकर बड़ा बयान दे दिया है। अखिलेश यादव ने रविवार को कहा कि उनका राजा भैया से कोई गठबंधन नहीं होने वाला। प्रतापगढ़ में राजा भैया के बारे में पूछे जाने पर अखिलेश यादव तिलमिला गए। अखिलेश यादव ने कहा कि कौन है भाई ये राजा भैया, किनका नाम ले रहे हो आप? बता दें कि अभी तीन दिन पहले ही राजा भैया ने लखनऊ में समाजवादी पार्टी के संरक्षक मुलायम सिंह यादव से मुलाकात की थी। तब अटकलें लगाई जा रही थी कि राजा भैया अखिलेश यादव के साथ जा सकते हैं, लेकिन रविवार को अखिलेश यादव ने इन अटकलों पर पूर्ण विराम लगा दिया।
जी, राजा भैया से इतनी नाराजगी क्यों है आपको?
ये कौन है? किनका नाम ले रहे हो आप? कौन ले नाम ले रहे हो? ये कौन है? कौन है ये? ये कौन है? अरे पत्रकार साथियों, आप भी सरकार हटाना चाहते हो, हम जानते हैं।
बता दें कि राजा भैया अखिलेश और मुलायम सरकार में मंत्री थे। मुलायम सिंह यादव ने मुख्यमंत्री रहते हुए राजा भैया पर लगा पोट हटा दिया था। मालूम हो कि राजा भैया पर आतंकवाद निरोधक अधिनियम यानी कि पोटा मायावती ने मुख्यमंत्री रहते लगाया था। पिछले साल यूपी में हुए राज्यसभा चुनाव में राजा भैया ने बीजेपी को वोट दिया था, जबकि वोट डालने के पहले अखिलेश यादव ने राजा भैया के साथ फोटो ट्वीट भी की थी। राजा भैया के इस कदम से अखिलेश काफी नाराज हुए थे। राजा भैया के नाम से जाने जाने वाले रघुराज प्रताप सिंह प्रतापगढ़ के कुंडा सीट से उन्नीस सौ तिरानवे से विधायक हैं। लगातार छह चुनाव राजा भैया ने निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर जीते हैं। अब राजा भैया ने जनसत्ता दल के नाम से अपनी पार्टी अलग बना ली है, लेकिन जहां अटकलें तेज थी कि राजा भैया अखिलेश यादव के साथ जा सकते हैं, तो वहीं अखिलेश यादव ने पूर्ण विराम लगा दिया है कि नहीं भैया, हम किसी राजा भैया को नहीं जानते।